नमस्कार दोस्तों, Knowledge मंडली में आप सभी का स्वागत है। आपकी तैयारी को आगे बढ़ाते हुए हम आज चर्चा कर रहे हैं 20 question on children education assistance, मतलब कि सीईए पर 20 क्वेश्चन आज करने वाले हैं और ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे आपकी परीक्षाओं के लिए, जैसे LDC, UDC, OS, ASO, SO, vice principal, principal, AC, DC, NVS, KVS, EMRS, NCT conducted by UPSC। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि Knowledge मंडली पर ऑथेंटिक और रिलायबल कंटेंट आपकी परीक्षाओं से संबंधित लाए जा रहे हैं जो आपके सारे सिलेबस को कवर करेंगे, जैसे कि सर्विस रूल्स है, एकेडमिक पार्ट और क्वेश्चन पेपर का जनरल पार्ट है वो भी अवेलेबल करवाया जा रहा है। आप चैनल के प्ले लिस्ट में जाइए और सारे कंटेंट हैं देख करके और अपने आप को प्रिपेयर कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला question, educational assistance for children is admissible to, मतलब कि बच्चों के लिए शैक्षिक सहायता स्वीकार्य है। कौन-कौन से डिपार्टमेंट हैं जिनको सीईए मिलता है, एडमिजिबल होता है? ऑप्शन देख लेते हैं। A industrial employees, B civilian employees paid from defence estimates, C employees deputed outside और on foreign service if the terms of deputation oblique foreign service allow, D all of the above. तो सही उत्तर यहाँ पर हमारा है D all of the above, मतलब कि सीईए है वो सभी के लिए एप्लीकेबल होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट के सारे डिपार्टमेंट के लिए एप्लीकेबल होता है, इनमें से सभी के लिए एप्लीकेबल हो जाएगा। हमारा सही उत्तर हो जाएगा all of the above. Question number second, educational assistance for children is admissible to government employees drawing pay. वेतन पाने वाले सरकारी कर्मचारियों के लिए बच्चों के लिए शैक्षिक सहायता स्वीकार्य है, मतलब कितने वेतनमान प्राप्त करने वाले कर्मचारियों के लिए एजुकेशनल असिस्टेंस है वो दिया जाता है। ऑप्शन देख लेते हैं। A up to rupees thirty thousand per month, B up to rupees sixty thousand per month, C without any limit, D none of the above. Correct option is C without any limit. यहाँ पर ये बताने जरूरी हो जाता है कि यहाँ को जो एम्प्लॉई है उसको कितनी भी सैलरी मिलती है, परंतु एजुकेशनल असिस्टेंस है वो सभी के लिए बराबर मिलता है। मतलब कि सेंट्रल गवर्नमेंट के बड़े अधिकारी है उनके लिए, ग्रुप ए के ऑफिसर है उनके लिए भी उतना ही एजुकेशनल असिस्टेंस है, या ग्रुप डी के ऑफिसर है उनके लिए भी उतना ही एजुकेशनल असिस्टेंस अवेलेबल होगा। मतलब कि डिस्क्रिमिनेशन है वो सैलरी के आधार पर नहीं है, क्योंकि बच्चों की पढ़ाई की आवश्यकता है वो सभी की बराबर होती है। तो कोई लिमिट नहीं रखी गई है कि इतनी सैलरी वालों को इतना एजुकेशनल असिस्टेंस उनके बच्चों को मिलेगा, ऐसा कोई लिमिट यहाँ पर नहीं रखी गई है। मतलब कि सभी को बराबर मिलेगी, चाहे तो बड़ा ऑफिसर है या छोटा ऑफिसर है, क्योंकि वहां पर बच्चों की पढ़ाई है वो बराबर सभी की हो रही है। तो सी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, विदाउट एनी लिमिट। अगला सवाल देख लेते हैं three, For the purpose of educational assistance children includes, शैक्षिक सहायता के प्रयोजन के लिए बच्चों में शामिल होते हैं कौन है जिनको बच्चा मानेंगे चिल्ड्रन एजुकेशन असिस्टेंस के मामले में? ऑप्शन देख लेते हैं। A children up to the age of 20 years, B step children, C adopted children, D all of the above. सही उत्तर हमारा हो जाएगा D all of the above. मतलब कि चिल्ड्रन के रूप में किसको मानेंगे? Children up to the age of 20 years. यहाँ पर डिसेबल्ड चाइल्ड के लिए अलग से क्वेश्चन बनाया गया है। जनरल बात करें तो 20 साल तक के बच्चे हैं वो सारे बच्चों में शामिल होंगे, और स्टेप चिल्ड्रन है वो भी चिल्ड्रन में शामिल होंगे, अडप्टेड चिल्ड्रन है वो भी चिल्ड्रन एजुकेशन असिस्टेंस के मामले में इनको सभी को चिल्ड्रन की कैटेगरी में मानते हैं। हमारा सही उत्तर हो जाएगा D all the above. Question number 4, in case of disabled child educational assistance is allowable till the child attains the age of. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विकलांग बच्चे के मामले में बच्चे की आयु प्राप्त करने तक शैक्षिक सहायता की अनुमति है। कितने साल की आयु होने तक उसको सीईए एडमिजिबल होगा? ऑप्शन देख लेते हैं। A 18 years, B 20 years, C 22 years, D none of the above. Correct answer will be C 22 years. इससे पहले हम देख चुके हैं कि अगर नॉर्मल बच्चा है तो उसके लिए 20 इयर्स की लिमिट रखी गई है, वहां तक उसको सीईए मिलेगा, परंतु डिसेबल्ड चाइल्ड है तो 22 इयर्स की लिमिट रखी गई है और 22 इयर्स तक उसको सीईए एप्लीकेबल होगा। सही उत्तर हो जाएगा C. Question number 5, educational assistance is allowable for a maximum of. शिक्षा सहायता अधिकतम के लिए स्वीकार्य है। इस तरीके के क्वेश्चन है वो रिपीट हो जाते, बार बार पूछे जाते, पुरानी परीक्षाओं में भी पूछे गए। मतलब कि बहुत सिंपल से क्वेश्चन है परंतु रिपीट हो सकते हैं, इसलिए प्रत्येक क्वेश्चन को मैं यहाँ पर आपके लिए लेकर के आ रहा हूँ। ऑप्शन देख लेते हैं। A 1 child, B 2 children, C 3 children, D 4 children. सही उत्तर हमारा हो जाएगा बी 2 चिल्ड्रन। मतलब कि जो सीई है वो मैक्सिमम कितने बच्चों तक एप्लीकेबल होती है, कितने बच्चों तक मिल सकती है, तो 2 बच्चों की लिमिट यहाँ पर रखी है, 2 चाइल्ड तक वो मिलती है। परंतु इसमें कंडीशंस ये रखी गई है, अगर उसको सेकंड चाइल्ड बर्थ है वो ट्विंस के रूप में होते हैं तो 3 बच्चों के लिए भी सीई है या चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस है वो मिल सकता है। यहाँ लिमिट है वो क्या है, 2 चिल्ड्रन तक आपको चिल्ड्रन एजुकेशन असिस्टेंस मिलेगा। सही उत्तर हो जाएगा हमारा बी।
Question number six, in case a child attains the age of 20 years, 22 years in case of disabled child during an academic session, educational assistance is allowable till. यदि कोई बच्चा 20 वर्ष की आयु प्राप्त करता है और 22 वर्ष के मामले में विकलांग जो बच्चे हैं तो 22 वर्ष तक के लिए एक शैक्षणिक सत्र के दौरान शैक्षिक सहायता तब तक स्वीकार्य है जब तक, कब तक मिलेगी उसको। ऑप्शन देख लेते हैं। A, the month in which the child attains that age, B, the end of the current academic session, C, the completion of his schooling up to class twelfth, D, the child remains in the school. तो कब तक मिलेगी 22 इयर्स की लिमिट कब तक है कि वो कौन से मंथ तक या कौन से उसके सेशन एंड तक है या स्कूलिंग तक है। सही ऑप्शन हमारा हो जाएगा B, the end of the current academic session, मतलब कि सेशन एंड तक उसको पढ़ाई करनी होगी, मतलब कि पढ़, वो अलाउ होगा। वो यहाँ पर ये बताया गया कि 20 साल की एज अगर उसकी मिड सेशन में हो जाती है, मिड सेशन में उसकी 20 साल की उम्र हो जाती है, तो ऐसा नहीं है कि उसका एजुकेशनल अलाउंस है वो बंद कर दिया जाएगा, नहीं, उसको पूरा सेशन कंप्लीट करना होगा। अगर वो इलेवेंथ क्लास में पढ़ रहा है और इलेवेंथ के मिड सेशन में वो क्या हो जाता है, 20 इयर्स का हो जाता है, या डिसेबल्ड चाइल्ड है तो 22 इयर्स का हो जाता है, तो उसको बीच में ही एजुकेशनल असिस्टेंस है वो बंद नहीं होगा, वो ग्यारहवीं कंप्लीट करेगा और बारहवीं क्लास में उसको असिस्टेंस है वो नहीं मिलेगा। तो इस तरीके के क्वेश्चन है वो लॉजिकल हो जाते हैं। हमारा सही उत्तर यहाँ पर हो रहा है बी। क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं seven, educational assistance is not available for a child for more than two academic session in the same class. एक ही कक्षा में दो से अधिक शैक्षणिक सत्र के लिए एक बच्चे के लिए शैक्षिक सहायता उपलब्ध नहीं है। क्या ये सेंटेंस ठीक है या गलत है? ट्रू फॉल्स में हमें बताना है। सही उत्तर हमारा हो जाएगा फॉल्स, बिल्कुल अवेलेबल है। अगर कोई बच्चा एक सेशन में फेल हो जाता है, एक क्लास में फेल हो जाता है, तो अगली बार वो रिपीट हो सकता है। चिल्ड्रन एजुकेशन असिस्टेंस में इस तरीके का कोई बात नहीं बताई गई है कि एक क्लास में वो कितने सालों तक रह सकता है, इस बारे में कोई बात नहीं बताई गई है। तो इसका मतलब है कि अगर बच्चा फेल हो जाता है तो उस क्लास के लिए भी उसको जो फेल हो करके और रीअपियर होता है, फिर से परीक्षा में बैठता है, तो अगले साल के लिए भी चिल्ड्रन एजुकेशन असिस्टेंस है वो मिलता रहेगा। इसका मतलब है कि यहाँ पर लिमिट नहीं रखी गई है कि एक क्लास में बच्चा कितनी बार रहेगा, परंतु उसके लिए जो स्कूल प्रशासन है या principal है वो पर्ची पर साइन करके या उसको रिसिप्ट देगा कि इसने इस क्लास के लिए फीस जमा करी है, तो ये बातें तो ठीक लगती हैं, परंतु ये बात भी ध्यान रखनी है कि अगर एक क्लास में ही वो बार-बार रिपीट हो रहा है, बार-बार पढ़ रहा है, तो आगे उसको एजुकेशनल असिस्टेंस है वो नहीं मिलेगा, क्योंकि 20 साल तक मिल रहा है या डिसेबल्ड चाइल्ड के लिए 22 साल तक मिल रहा है, तो एज कंप्लीट हो जाएगी तो उसका कोई फायदा नहीं होता कि एक क्लास में बार-बार रिपीट करवा करके चिल्ड्रन एजुकेशन असिस्टेंस है वो ले लिया जाए। और हमें मालूम है कि चिल्ड्रन एजुकेशन असिस्टेंस का मतलब सहायता है, यहाँ पर कोई कमाई नहीं है, तो कोई भी आदमी है वो कमाई नहीं करता होगा बच्चों के नाम पर, और निश्चित रूप से वो अगर बच्चे की कमजोरी है, बच्चों की मजबूरी की वजह से वो फेल हो जाता है तो उसको सहायता मिलती रहेगी। तो सेंटेंस है वो गलत है, ये बात है गलत है कि उसको नॉट अगर है तो गलत हो जाता है और नॉट नहीं होता तो ये सेंटेंस ट्रू होता। हमारा उत्तर हो रहा है B. Question number 8, educational assistance is allowable if the child is studying in, यदि बच्चा पढ़ रहा है तो शैक्षिक सहायता की अनुमति है, कौन से एजुकेशनल सिस्टम में पढ़ रहा है तो उसको सीईए एप्लीकेबल होती है। ऑप्शन देख लेते हैं, A any private school, B any government और government aided school, C any recognised school, D all of the above. सही उत्तर हमारा हो जाएगा सी एनी रिकॉग्नाइज्ड स्कूल। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर सीईए उसके लिए कंडीशन है कि रिकॉग्नाइज्ड स्कूल होनी चाहिए, रिकॉग्नाइज्ड एजुकेशनल सिस्टम होना चाहिए, तभी सी एप्लीकेबल होगा, नहीं तो नहीं मिलेगी। सही उत्तर हमारा हो जाएगा C. Question number 9, if the child is studying in LKG, UKG, nursery, educational assistance is, क्या मिलेगा या नहीं मिलेगा? यदि बच्चा एलकेजी, यूकेजी, नर्सरी में पढ़ रहा है तो शैक्षिक सहायता है या नहीं है? ऑप्शन देख लेते हैं। A admissible if the child is at least 5 years of age, B admissible if the school is a recognised institution, C not admissible, D none of the above. Correct option is B, admissible if the school is a recognised institutions. मतलब एलकेजी, यूकेजी, नर्सरी क्लास में भी बच्चा पढ़ रहा है तो उसके लिए सीईए वो मिलेगा, परंतु कंडीशन क्या है कि वहां पर रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूशन होना चाहिए, रिकॉग्नाइज्ड स्कूल होनी चाहिए, मान्यता प्राप्त होनी चाहिए, वो रजिस्टर्ड होनी चाहिए, तब जा करके वो एजुकेशनल असिस्टेंस के लिए एडमिजिबल होंगे बच्चे एलकेजी, यूकेजी, नर्सरी क्लास के लिए। तो सही उत्तर हमारा हो जाएगा बी।
Question number 10, educational assistance is not admissible if the child absent from school without proper leave for a period. यदि बच्चा उचित अवकाश के बिना एक अवधि के लिए स्कूल से अनुपस्थित रहता तो शैक्षिक स्वीकार, सहायता स्वीकार नहीं है। कितने दिनों की छुट्टी लेता है, यहाँ पर यह बताया गया है कि कोई छुट्टी लेकर नहीं गया तो कितने दिनों तक वो छुट्टी पर रहता है बिना अनुमति के, तो उसको एजुकेशनल असिस्टेंस है वो मिलना बंद हो जाएगा। ऑप्शन देख लेते हैं, A up to 1 month, B exceeding 1 month, C up to 3 months, D exceeding 3 months. सही उत्तर हमारा हो जाएगा बी एक्सीडिंग 1 मंथ्स, मतलब एक महीने से अधिक वो छुट्टी पर रहता है और ये छुट्टी है बिना अनुमति के ली गई है, अनुपस्थित है बच्चा, एब्सेंट है, तो एब्सेंट की कंडीशन में लीव नहीं है, वो एब्सेंट की कंडीशन है, तो एब्सेंट रहता है, एक महीने से अधिक एब्सेंट रहता है तो उसको सीई है वो मिलना बंद हो जाएगी। सही उत्तर हो जाएगा B. Question number 11, educational assistance is not admissible if the child does not attend regular school but studies through correspondence or distance learning. यदि बच्चा नियमित रूप से स्कूल नहीं जाता है लेकिन पत्राचार या दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से पढ़ाई करता है तो शैक्षिक सहायता स्वीकार्य नहीं है। ये बात सही है कि गलत है? बिल्कुल फॉल्स है। और उसको ये बात नहीं मिलेगी, मतलब कि स्कूल नहीं जा रहा है और दूरस्थ शिक्षा के या पत्राचार के माध्यम से, या आप कह सकते हैं ऑनलाइन वो पढ़ रहा है, तो उसके लिए ऑनलाइन के लिए कोरोना काल में कंडीशन रखी गई थी कि ऑनलाइन भी क्लास ले सकते हैं, परंतु ये कंडीशन क्या है कि वो करस्पॉन्डेंस से या डिस्टेंस लर्निंग से पढ़ाई कर रहा है और स्कूल जाना उसने बंद कर दिया है, तो क्या होगा, एजुकेशनल असिस्टेंस है वो नहीं मिलेगा या मिलेगा। तो इसमें कुछ कंडीशंस बताई गई हैं कि अगर डिसेबल्ड बच्चा है तो डिसेबल्ड बच्चे के लिए पत्राचार या दूरस्थ शिक्षा है उससे वो पढ़ाई कर रहा है तो उससे भी उसको क्या है एजुकेशनल असिस्टेंस है वो मिलना शुरू हो जाएगा, मिलता रहेगा। परंतु कंडीशन ऐसी है कि अगर बच्चा पढ़ाई नहीं कर रहा है, स्कूल नहीं जा रहा है और पत्राचार के माध्यम से ही वो, अ, सीई लेना चाहता है, तो ये बात है वो सेंटेंस गलत हो जाता है, हमारा उत्तर हो जाता है बी। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं 12, educational assistance is not admissible for the period the employees. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ लिया जा सकता है। कर्मचारी की अवधि के लिए शैक्षिक सहायता स्वीकार्य नहीं है, कौन सी अवधि के लिए एजुकेशनल असिस्टेंस है वो नहीं मिलेगा अगर एम्प्लॉई के साथ में क्या होता है। ऑप्शन देख लेते हैं, A on extraordinary leave, B on any leave other than extraordinary leave, C on dies none, D under suspension. सही उत्तर हमारा हो जाएगा सी।
on diurnal. मतलब कि दूसरे ऑप्शन देख लीजिए, ऑन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव, यहाँ पर चिल्ड्रन एजुकेशन असिस्टेंस है वो मिलते रहेगा। और बी में on any leave other than extraordinary leave, मतलब कोई भी तरीके की लीव लेता है तो उसको चिल्ड्रन एजुकेशन असिस्टेंस मिलता रहेगा और अंडर सस्पेंशन में भी मिलता रहेगा, परंतु कब नहीं मिलेगा उसको, डाइजनन में उसको नहीं मिलेगा। अगर कितने भी पीरियड का, जितने पीरियड का उसका डाइजनन हुआ है या अकार्य दिवस उसकी ड्यूटी का माना गया है, उस पीरियड का एजुकेशनल असिस्टेंस है वो नहीं मिलेगा। सही उत्तर हमारा हो जाएगा C. Question number 13, educational assistance is allowable only till the end of the academic session if during that academic session the employee ceases to be a government servant due to. शैक्षणिक सहायता केवल शैक्षणिक सत्र के अंत तक स्वीकार्य है यदि उस शैक्षणिक सत्र के दौरान कर्मचारी सरकारी कर्मचारी नहीं रह जाता है, मतलब कि कोई कर्मचारी है वो जुलाई में रिटायर हो जाता है या वो टर्मिनेट हो जाता है, रिमूव हो जाता है, डिसमिस हो जाता है, तो क्या उसको एजुकेशनल असिस्टेंस है, क्योंकि जुलाई के बाद में तो वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय रहेगा ही नहीं, तो बच्चे के लिए एजुकेशनल असिस्टेंस मिलता रहेगा पूरे सेशन के लिए या नहीं मिलेगा। ऑप्शन देख लेते हैं, A retirement, B resignation, C discharge और डिसमिसल और removal, D all of the above. Correct option is D all of the above. मतलब कि यहाँ पर क्या बोला है कि रिटायरमेंट होने पर, रेजिग्नेशन होने पर, डिस्चार्ज या डिसमिसल या रिमूवल होने पर वो कर्मचारी है वो क्या हो गया है, उसकी सर्विस है वो खत्म हो गई है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय अब वो नहीं रहा है, तो भी उसको कब तक एजुकेशनल असिस्टेंस मिलता हो रहेगा बच्चे के, जब तक सेशन कंप्लीट हो जाता है, सेशन कंप्लीट होने तक उसको एजुकेशनल अलाउंस है वो मिलते रहेगा, सी है मिलते रहेगा, क्योंकि सेशन कंप्लीट होने पर उसको ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय है उसको सी है मिलना बंद हो जाएगा। तो कब तक मिलेगा? एकेडमिक सेशन जब तक एंड हो जाता है, गवर्नमेंट जॉब है वो कंप्लीट हो जाती है, तो यहाँ पर एकेडमिक सेशन कंप्लीट होने तक उसको असिस्टेंस मिलता रहेगा। सही उत्तर हो जाएगा D. Question number 14, if an employee dies while in service, educational assistance for children shall be allowable till. यदि किसी कर्मचारी की सेवा के दौरान मृत्यु हो जाती है तो बच्चे के लिए शैक्षिक सहायता तब तक स्वीकार्य होगी जब तक, कब तक मिलेगी? ऑप्शन देख लेते हैं, A the end of the current academic session, B the completion of the schooling of the children, C the time the employee would have received had he not died, D none of the above.
Correct option is C, the time the employee would have received had he not died. तब तक मिलेगी जब तक कि ऐसा मानकर चलते हैं कि अगर कर्मचारी की मृत्यु नहीं होती तो उसको एजुकेशन असिस्टेंस है वो बच्चों के लिए मिलता रहा, रहता। तो ऐसा मान के चलेंगे कि उसकी मृत्यु नहीं होती तो कब तक उसको बच्चों को एजुकेशनल असिस्टेंस मिलता, तब तक ही उसको मिलती रहेगी। तो इस तरीके से के क्वेश्चन है बहुत लॉजिकल हो जाते हैं। ऐसा नहीं है कि डेथ होने के तुरंत बाद वो एजुकेशनल असिस्टेंस है वो बंद हो जाएगा, ये तो बच्चों के परिवार के लिए बड़ी मुश्किल हो जाएगी। इसलिए अगर बच्चा पढ़ाई कर रहा है और बच्चे के फादर की या उसके पेरेंट की किसी की भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय की डेथ हो जाती है तो तब तक उसको असिस्टेंस मिलता रहेगा जब तक वो एलिजिबल होगा, मतलब बारहवीं तक या बीस साल की एज होने तक। और वो यहाँ पर बात देखी जाएगी कि उसकी डेथ नहीं होती तो भी मिलती रहती, उसी तरीके से उसको मिलेगी। सही उत्तर हो जाएगा C. Question number 15, if both parents are entitled for educational assistance, whether under central government or under some other employer, only one of them can claim the assistance. यदि माता-पिता दोनों शैक्षिक सहायता के हकदार हैं, चाहे केंद्र सरकार के अधीन या किसी अन्य नियोक्ता के अधीन, उनमें से केवल एक ही सहायता का दावा कर सकता है। क्या ये सेंटेंस ठीक है या गलत है? फॉल्स ट्रू हमें बताना है। बिल्कुल सही है, उनमें से किसी एक को मिलेगी, दोनों एलिजिबल हैं, तो जो भी वो चाहते हैं किसी एक को उनको अप्लाई करना होगा, उनको किसी एक को मिलेगी, दोनों को अलग-अलग नहीं मिल सकती है। सही उत्तर हमारा हो जाएगा A. Question number 16, for claiming educational assistance the employee is required to submit. शैक्षिक सहायता का दावा करने के लिए कर्मचारी को प्रस्तुत करना आवश्यक है। कौन-कौन से डॉक्यूमेंट, क्या चीज जमा करना जरूरी हो जाता है? ऑप्शन देख लेते हैं। A original receipt self certified by the employee, B duplicate receipts duly authenticated by the school, C e receipt self certified by the employee, D certificate from the head of the institution. सही उत्तर हमारा हो जाएगा D, certificate from the head of the institutions. Head of institutions हैं उनके द्वारा जो सर्टिफिकेट जारी किया जाता है कि बच्चा कौन सी क्लास में पढ़ रहा है, उसने सेशन के एंड तक वो पढ़ाई करी है, साथ में रिसिप्ट देगा कि इसने फीस भी जमा करी है, तो ये सर्टिफिकेशन के बाद में उसको एम्प्लॉय को एजुकेशनल असिस्टेंस है वो मिल जाएगा। परंतु ध्यान रखना है कि कोरोना काल में ऐसा हुआ कि अगर कोई इंस्टीट्यूशन है वो सर्टिफिकेट नहीं देते हैं तो ओरिजिनल जो ई रिसिप्ट है या दूसरे रिसिप्ट के द्वारा, दूसरे सर्टिफिकेशन के द्वारा भी सीईए है वो एप्लीकेबल हो गया था, मिल गया था। तो यहाँ पर सही उत्तर हमारा हो रहा है certificate from the head of the institution, ये सही है।
और वो क्लेम कर सकता है। अगला सवाल देख लेते हैं 17, for availing educational assistance the minimum age limit of children is. शैक्षिक सहायता प्राप्त करने के लिए बच्चों की न्यूनतम आयु क्या है? बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है कि न्यूनतम एज क्या होनी चाहिए। मैक्सिमम एज तो हमने देख ली कि नॉर्मल बच्चा है तो 20 इयर्स तक उसको सी मिलेगा और डिसेबल्ड है तो 22 इयर्स तक मिलेगा, परंतु मैक्सिमम के अलावा मिनिमम क्या एज होनी चाहिए, मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए तब जाकर के सीईए मिलेगा। ऑप्शन देख लेते हैं, A 2 years, B 3 years, C 5 years, D no age limit. सही उत्तर हमारा हो जाएगा डी, नो एज लिमिट। कम से कम एज है वो उसकी कोई लिमिट नहीं रखी गई है, मिनिमम एज नहीं रखी गई है। वो कितने साल का बच्चा बैठ जाता है पढ़ने के लिए तो उसको वहीं से एजुकेशनल असिस्टेंस है वो मिलना शुरू हो जाएगा। तो एज लिमिट नहीं रखी गई है, न्यूनतम नहीं रखी गई है, मैक्सिमम रखी गई है। यहाँ पर अगला सवाल देख लेते हैं, children education allowance does not include reimbursement of. बाल शिक्षा भत्ते में प्रतिपूर्ति शामिल नहीं है, कौन सी चीज नहीं मिलती है सीईए में? ऑप्शन देख लेते हैं, A laboratory fee, B fee for extra curricular activities, D development fee in addition to tuition fee, D examination fee. सही उत्तर हमारा हो जाएगा C, development fee in addition to tuition fee. मतलब डेवलपमेंट फी है वो नहीं मिलती है, यहाँ पर लेबोरेटरी फी है वो एडमिजिबल है, fee for extra curricular activities है इनके लिए भी मिलेगी, एग्जामिनेशन फी के लिए भी मिलेगी, परंतु ये फीस है वो नहीं मिलेगी क्योंकि यहाँ पर ये बताया गया है कि ट्यूशन फी तो मिलती है परंतु उसके अलावा डेवलपमेंटल फी कोई अगर इंस्टीट्यूशन लेता है तो वो एडमिजिबल नहीं होगी। सही उत्तर हमारा हो जाएगा C. Question number 19, children education allowance does not include reimbursement of. बाल शिक्षा भत्ते में निम्नलिखित की प्रतिपूर्ति शामिल नहीं है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ रहे हैं, जो मिलते हैं वो तो ठीक है, नहीं कौन कौन सी चीजें हैं। ऑप्शन देख लेते हैं, A fee paid to an institution other than a recognised school, B fee paid to private tutors, C expenditure on school bags, pen, pencil etcetera, D all of the above. सही उत्तर हमारा हो जाएगा D all of the above. इन सभी कंडीशंस के लिए इन सभी के खर्चे पर नहीं मिलेगा। Fee paid to an institution other than recognised school, अगर रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूशन नहीं है तो उसको फी पे की गई है वो नहीं मिलेगी। साथ में ही fee paid to private tutors है, होम ट्यूटर है, उनके लिए भी नहीं मिलेगी, आप कितने ही पैसे दीजिए। Expenditure on school bag, pen, pencil, तो इन खर्चों पर भी जो खर्चे आपके होते हैं इन चीजों पर वो भी नहीं मिलेंगे। तो ये सभी चीज़ों पर खर्चा आप करते हैं, फी पे करते हैं तो नहीं मिलेगा। ऑल ऑफ दी अबव हमारा सही उत्तर हो जाएगा। और डियर फ्रेंड्स, टी ट्वेंटी का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। The children education allowance can be drawn, बाल शिक्षा भत्ता आहरित किया जा सकता है। ऑप्शन देख लेते हैं। A as entire amount in the first quarter of academic year, B as entire amount after completion of the financial year, C as entire amount in the last quarter of the academic year, D on quarterly basis. सही उत्तर हमारा हो जाएगा B as entire amount after completion of the financial year. तो ये सेवंथ पे कमीशन में कंडीशन रखी गई है कि आप उसका एकेडमिक सेशन कंप्लीट होने के बाद में फाइनेंशियल ईयर के एंड में आपको क्या करना होगा, एजुकेशन असिस्टेंट के लिए अप्लाई करना होगा और अप्लाई करने के बाद में एंटायर अमाउंट है आपको मिल जाएगी। सिक्स पे कमीशन में क्वार्टरली पेमेंट होता था, यहाँ पर एंटायर अमाउंट है फाइनेंशियल ईयर के एंड होने पर आप अप्लाई करेंगे और एक साथ में पूरा कंप्लीट अमाउंट है वो मिल जाएगा। और डियर फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट कर दीजिए कि अभी सेवंथ पे कमीशन के अनुसार कितनी अमाउंट है वो सीईए के रूप में मिलती है, सीईए के रूप में कितनी अमाउंट एप्लीकेबल होती है प्रत्येक चाइल्ड के लिए। अगर वो स्कूलिंग कर रहा है तो उसके लिए कितनी मिलती है, अगर वो हॉस्टल सब्सिडी ले रहा है तो हॉस्टल सब्सिडी है वो कितनी एप्लीकेबल है, जल्दी से आप बता दीजिए कमेंट में। और इस तरीके से फ्रेंड्स हमने टी ट्वेंटी के ट्वेंटी क्वेश्चन है वो कंप्लीट कर लिए। आज के क्वेश्चन है वो बेस्ड थे MCQ on children education assistance, मतलब सीईए सेवंथ पे कमीशन के अनुसार सीईए पर मैं क्वेश्चन लेके के आया और ये क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले for the post of LDC, UDC, OS, ASO, SO, vice principal, principal, AC, DC in NVS, KVS, EMRS, NCT conducted by UPSC, limited departmental examinations and limited department competitive examinations. अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि यहाँ पर बिल्कुल ऑथेंटिक और रिलायबल कंटेंट है वो अवेलेबल करवाए जा रहे हैं और आपके सिलेबस से रिलेटेड सारे कंटेंट है वो अवेलेबल है। आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए और देखिए, वहाँ पर आपके सर्विस रूल्स है, एकेडमिक पार्ट और पेपर का जनरल पार्ट है वो भी अवेलेबल है। आप सारे कंटेंट को देख करके और अपने आप को प्रिपेयर कर सकते हैं, अपने आप को तैयार कर सकते हैं सिलेक्शन के लिए। और अगर आज के क्वेश्चन आपको पसंद आए तो लाइक शेयर करें। आप मुझको Facebook पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं Knowledge मंडली पर, और चैनल को सब्सक्राइब करना तो जरूरी है क्योंकि Knowledge मंडली is the right choice. Thank you very much.